ਬੱਚਿਓ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 13 ਜਿਹਦਾ ਸ਼ੀਰਸ਼ਕ ਹੈ ਸੰਤੁਲਿਤ ਭੋਜਨ। बच्चों, अभी हम देखेंगे चैप्टर नंबर 13 जिसका शीर्षक है संतुलित भोजन। तो आओ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਕਠਿਨ ਸ਼ਬਦ ਦੇਖ ਲਈਏ। ਬੰਦ ਗੋਭੀ, ਮੱਖਣ, ਪਦਾਰਥ, ਜਿਉਂਦੇ, ਸ਼ਕਤੀ ਅਨੁਸਾਰ, ਤੰਦਰੁਸਤ, ਬਗੈਰ, ਸਬਜ਼ੀਆਂ, ਜੀਵਨ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਲੈਸਨ ਵੱਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਬੱਚਿਓ, ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕੀਤੇ ਬਗੈਰ ਅਸੀਂ ਜਿਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ। ਉਹ ਹੈ भोजन। तो बच्चों, यहाँ पर बोला गया है कि हमारे सबके जीवन का एक बहुत महत्वपूर्ण ही ज़रूरी है, ज़रूरत है, वो है भोजन। इसके बिना हम लोग जिंदा नहीं रह सकते। ਭੋਜਨ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਤਾਕਤ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। भोजन हमारे शरीर को ताकत देता है। भोजन करके ਹੀ ਸਾਡਾ ਸਰੀਰ ਵਧਦਾ ਫੁੱਲਦਾ है और भोजन खा के ही हमारा शरीर जो है वो बढ़ता फूलता है। ਲੋੜ ਅਤੇ ਸਮੇਂ ਅਨੁਸਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਭੋਜਨ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। तो यहाँ पर बोला गया है कि ज़रूरत और समय अनुसार किया गया भोजन हमारे शरीर को तंदुरुस्त रखता है। ਜਿਹੜਾ ਭੋਜਨ ਅਸੀਂ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਵਿੱਚ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕਈ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਪਦਾਰਥ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। तो यहाँ पर बोला गया है कि जो भोजन हम लोग करते हैं या फिर खाते हैं उसमें कई प्रकार के पदार्थ हमें मिलते हैं। ਇਹਨਾਂ ਪਦਾਰਥਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਪਦਾਰਥ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। तो इनमें से कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो कि हमारे शरीर को, हमारी बॉडी को शक्ति प्रदान करते हैं। ਜਿਵੇਂ ਘਿਓ, ਮੱਖਣ, ਚੌਲ, ਆਲੂ, ਦਾਲ, ਚੀਨੀ ਆਦਿ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਭੋਜਨ ਹਨ। तो यहाँ पर है जैसे ਘਿਓ मतलब घी, ਮੱਖਣ, ਬਟਰ, ਚੌਲ मतलब राइस, आलू मतलब पोटैटोज़, दाल, पल्सेस, चीनी यानी शुगर ਆਦਿ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਭੋਜਨ ਹੈ। तो ये सब जो है हमारे शरीर को शक्ति देने वाले भोजन हैं। ਸਾਡੇ ਭੋਜਨ ਦੇ ਕੁਝ ਪਦਾਰਥ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਅਤੇ ਪੱਠਿਆਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਦੁੱਧ, ਪਨੀਰ, ਸਬਜ਼ੀਆਂ, ਆਂਡੇ ਆਦਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਭੋਜਨ ਦੇ ਅੰਗ ਹਨ। तो हमारे खाने में, हमारे भोजन में कुछ पदार्थ ऐसे भी हैं जो कि हमारे शरीर के हड्डियों को यानी बोन्स एंड ਪੱਠਿयों को मतलब मसल्स को भी मतलब बढ़ाने, फूलने में काम आते हैं और ज़रूरी पोषक तत्व हमारे बॉडी को देते हैं, जैसे दूध, पनीर, ग्रीन वेजिटेबल्स, अंडे यानी एग आदि। यही सारे हैं जो कि हमारे खाने के अंग हैं। ਜਿਹੜਾ ਭੋਜਨ ਅਸੀਂ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਪਦਾਰਥ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਜੋ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਰੋਗਾਂ ਅਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਅਤੇ ਫਲਦਾਰ ਪਦਾਰਥ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੀ ਪਦਾਰਥ ਹਨ। तो कुछ खाने की चीज़ें या फिर कुछ खाने के पदार्थ ऐसे भी हैं जो हमारे शरीर को डिजीज़ यानी रोग और बीमारियों से हमारे शरीर को रक्षा करते हैं, जैसे कि फलदार फलदार पदार्थ और ग्रीन वेजिटेबल मतलब फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰੱਖਣ 'ਚ ਮਦਦਗਾਰ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਦੁੱਧ ਅਤੇ ਇਸ ਨਾਲ ਬਣੇ ਪਦਾਰਥ ਜਿਵੇਂ ਦਹੀਂ, ਲੱਸੀ, ਘਿਓ, ਮੱਖਣ ਆਦਿ ਸਰੀਰ ਦੀ ਹਰ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੂਰੀ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਕੁਝ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਕੱਚੇ ਰੂਪ 'ਚ ਖਾਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾ ਲਾਹੇਵੰਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। तो यहाँ पर कुछ बोला गया है कि जैसे कुछ सब्जियों को हमें कच्चे ही यानी रॉ ही खाना चाहिए, क्योंकि वो कच्चे खाने में ही लाभदायक होते हैं।
यहाँ पर और भी कुछ बोला गया है, दूध या फिर उससे बने हुए पदार्थ जैसे दही, लस्सी, घी, घी, मक्खन आदि भी शरीर को बहुत सी, शरीर की बहुत सारी ज़रूरतें पूरी करते हैं। कच्ची सब्जियों की अगर हम बात करें तो ਇਹਨਾਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਦ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਖਾਣਾ ज़्यादा ਚੰਗਾ ਹੁੰਦਾ है। तो जैसे हमारे है बंद गोभी, प्याज, टमाटर, है ना, मूली, गाजर, इनको हमें कच्चा ही सलाद के रूप में खाना चाहिए। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬਾਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਕਾ ਕੇ ਖਾਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਹਨ और इसके अलावा बाकी चीज़ें हमें पका के ही खानी चाहिए। ਬੱਚਿਓ, ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਵਿੱਚ सुधार करना चाहिए है। तो यहाँ पर हमें बोला जा रहा है कि अगर हम लोग को तंदुरुस्त तंदुरुस्त रहना है तो हमें अपनी आदतों पे सुधार करना ज़रूरी है। ਆਓ ਖਾਣ ਦੇ ਕੁਝ ਨਿਯਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੀਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਪਣਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ। तो आओ हम लोग खाने के कुछ नियम देखते हैं या फिर सुनते पढ़ते हैं जिनको रह के हम तंदुरुस्त रह सकते हैं। जैसे उड़ा, भोजन हमेशा समय अनुसार ही करना चाहिए है। तो पहला है हमारा भोजन हमेशा हमें समय के अनुसार ही करना चाहिए। ऐड़ा, ਜਦੋਂ ਭੁੱਖ ਲੱਗੇ भोजन ਉਦੋਂ ਹੀ खाना चाहिए है। तो यहाँ पर दूसरा नंबर है, यहाँ बोला जा रहा है कि जब हमें भूख लगे तभी हमें भोजन खाना चाहिए। ਈੜੀ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਭੋਜਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੱਥ ਮੂੰਹ ਧੋ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। तो यहाँ पर एक और नियम हम जानेंगे, जैसे कि भोजन करने से पहले हमेशा हमें अपने हाथ और पैर धो के ही बैठना चाहिए। ਸੱਸਾ, ਭੋਜਨ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚਬਾ ਚਬਾ ਕੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਖਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। एक और नियम हम जानेंगे कि भोजन हमेशा चबा चबा के और धीरे धीरे मतलब ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ खाना चाहिए। ਹਾ, ਸਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਪੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਭੋਜਨ ही खाना चाहिए है। तो यहाँ पर और कुछ बोला जा रहा है, जैसे हमेशा हमें साफ सुथरे ढंग से बने हुए भोजन को ही खाना चाहिए।
ਕੱਕਾ, ਨੰਗਾ ਅਤੇ ਬੇਹਾ ਭੋਜਨ ਖਾਣ ਨਾਲ ਅਸੀਂ बीमार हो सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे नंगा मतलब खुला हुआ, ਅਤੇ बेहा मतलब स्टेल फूड, स्टेल बना हुआ है ना फूड, जो कि मतलब पहले से बना हुआ भोजन है, उसको खा के हम लोग बीमार हो सकते हैं। खक्खा, भोजन हमेशा इकट्ठे बैठ के खुश रह के ही खाना चाहिए है। तो यहाँ पर बात करें अगर फैमिली की, तो एक फैमिली को हमेशा साथ बैठ के इकट्ठे ही भोजन करना चाहिए। गग्गा, हमेशा शाकाहारी भोजन ही करो। तो और सबसे लास्ट और महत्वपूर्ण बात है कि हमेशा शाकाहारी भोजन मतलब वेजिटेरियन, विदाउट फ्लैश, विदाउट मांस एंड मच्छी, हमें शाकाहारी भोजन ही करना चाहिए। समय ਸਿਰ पौष्टिक आकार आहार लेना सेहत ਲਈ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ज़्यादा लाभदायक है। तो समय के अनुसार पौष्टिक भोजन यानी हेल्दी फूड ही लेना या फिर खाना लाभदायक होता है। ਘਰ ਦੀ ਬਣੀ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀ ਰੋਟੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀਆਂ ਚਟਪਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵਧੀਆ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। तो यहाँ पर हमें बोला जा रहा है कि घर में बनी हुई साफ़ सुथरी रोटी भोजन बाज़ार की कुछ चटपटियों चीज़ों से ही ज़्यादा अच्छी होती हैं। ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀਆਂ ਮਸਾਲੇਦਾਰ ਅਤੇ ਚਟਪਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਾਣ ਤੋਂ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰਕੇ ਹੀ ਅਸੀਂ तंदुरुस्त रह सकते हैं। तो फिर और बोला जाता है कि बाज़ार की कुछ चीज़ों को यानी स्पाइसी चटपटियाँ चीज़ों को दूर रह के ही हम तंदुरुस्त रह सकते हैं। धन्यवाद।